और अगर तूटता भी है तो फैंस इनके नाते को टूटने ही नहीं देतें कभी टरोलिंग के जरिये तो कभी मीम्स के जरिये फैंस हैं कि इन दोनों को आपने सामने ले ही आते हैं दोस्तों आपको बता दे कि एक बार फिर से हीमान श्री खुराना और आसिम रियाज की फैंस शेहनाज गिल को ट्रोल कर रही है और इसकी वज़े ये रही कि कलर्स पर एक बार फिर से बिग बोस सेजन 13 को दिखाय जा रहा है तो अब जाहिर से बात है कि अगर सीजन नजर आएगा तो वहीं फैंस के बीच में वार भी होंगी और फैंस के बीच में जो तकरारे उस वक्त थी वो भी नजर आएगी लेकिन अगर इन सेलिबिटी को देखा जाए तो ये अपनी अपनी लाइफ में काफी आगे बढ़ चुके हैं हिमानशी खुराना और शेहनास के खुद भी अपनी लाइफ में काफी आगे बढ़ चुकी हैं लेकिन फैंस हैं कि आगे बढ़ना ही नहीं चाते अब सीजन शुरू हुआ ही है कि फैंस एक दूसरे के तकरार में भी आ चुके हैं कोई किसी को ट्रोल कर रहा है तो कोई किसी को तो ऐसे में आसिम और हिमानशी खुराना के फैंस मिलकर ट्रोल कर रही है शहनास को कभी आसिम और शहनास की फोटो के एडिट करके ये दिखाया जाता है गिरी हुई लड़की तो वहीं दूसरी तरह इमानश के कुछ फैंस शेहनास को ट्रोल करते हुए उनको कमोली का 3.0 बोल रही है वेल दोस्तों क्या कहना शाहेंगे आप कमेंट शेशन में हमें जरूर बताएगा क्या आपको नहीं लगता कि अब उस सेजन को 3 साल हो और कम से कम अब तो नफ्रते कम कर ही देनी चाहिए बजाये जब कि जब यह सालिप्रिटी खुद भी काफी आगे निकल चुके हैं क्या कहेंगे कमेंट शेशन में जरूर बताएगा और इसी तरह से कई अपडेट के लिए बने रहीएगा चैनल के साथ और चैनल को सब्सक् एफ जरूर कर लिजिगा